Hello dear students, welcome to Kataria pharmacy. So students, कैसे हैं आप सब? आई होप सभी ठीक होंगे। तो आज का कोई स्टडी लेक्चर नहीं होने वाला है। आज के इस लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि आप एग्ज़ाम में, अपने semesterexam में जो आप कॉपी लिखते हैं, क्वेश्चन आंसर लिखते हैं, वो कैसे लिखें, उसके बारे में कंप्लीट आज इसके लेक्चर में, इस लेक्चर में हम आपको बताने वाले हैं। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपको बताऊंगा, कोई भी इधर उधर से लिया हुआ कंटेंट नहीं है। ये मैंने जो किया मेरे एग्ज़ाम टाइम, मेरे semester टाइम, वो ही मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। और अगर आपने जो स्टडी वाली वीडियो है कि आप स्टडी कैसे कर सकते हैं वो नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, उसको भी जाके आप देख लीजिए। बहुत ही हेल्पफुल आपके लिए होने वाली है, क्योंकि जो ज़्यादा स्टडी करने वाले स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं उनको अगर थोड़ी सी भी टिप्स मिल जाती है, हेल्प मिल जाती है, तो वो अपने एग्ज़ाम अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। तो उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो होने वाला है, क्योंकि कुछ बच्चों के कमेंट्स आते हैं तो उनके अकॉर्डिंग हम वीडियो आपके लिए लेके आते हैं। पहले हमने स्टडी कैसे करें वैसे वो वीडियो लिया लेके आए थे। आज हम आपको बताएंगे कि एग्ज़ाम कॉपी लिखने का सही तरीका क्या है। आप कहीं गलत तरीका तो यूज़ नहीं कर रहे हैं जिससे आपके बेक आ रही है, री आ रही है। तो आज सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बना रहना। टॉपिक यही है हमारा, एग्ज़ाम कॉपी लिखने का सही तरीका क्या है। तो कुछ स्टूडेंट्स वो तरीका फॉलो करते हैं, कुछ नहीं करते, कुछ को पता ही नहीं है कैसे क्या लिखना है, क्योंकि वो टेंथ ट्वेल्थ में जैसे लिखते आ रहे हैं वैसे ही वो आज भी लिख रहे हैं। तो सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है आप, क्योंकि फर्स्ट semester स्टूडेंट्स को सबसे पहले ध्यान रखने की ज़रूरत है कि आपका जो कंप्लीट पेपर है वो इंग्लिश में आएगा और लिखना भी आपको इंग्लिश में ही है, ना कि हिंदी में लिखना है। ये चीज़ें तो आपको पता होगी ही वैसे बी फार्मा में अगर आए हो तो। तो इसमें कुल फाइव पॉइंट्स हम कवर करने वाले हैं। फर्स्ट पॉइंट में क्या है, सबसे पहले क्या होता है, जब आप एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं तो सबसे पहले आप टेबल पे, अपनी टेबल पे जाके बैठते हैं, आपको कॉपी दी जाती है। तो कॉपी को अच्छे से फिल करना है, ना कि उसमें रोल नंबर आपने रॉन्ग लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं करना है। सब कुछ केयरफुली भरना है, काफ़ी टाइम मिलता है, अच्छे से अच्छे से उसको भरना है। उसके बाद आता है आपके पास पेपर। तो पेपर को <coughs> पेपर आने के बाद यह नहीं है कि <laughs> सॉरी आवाज़ पे मत जाना क्योंकि थोड़ी तबीयत डाउन है। पेपर पे <clears throat> पेपर आने के बाद क्या करना है आपको, पेपर को डायरेक्ट लिखना नहीं है कि पहला क्वेश्चन है ये मेरे को आता है तो मैं लिखने लग जाऊं, ऐसा कुछ नहीं करना आपको। सबसे पहले सभी क्वेश्चंस आपको देखने हैं। फर्स्ट जो सेक्शन ए है, बी है, सी है, सभी के क्वेश्चंस देखते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको सभी क्वेश्चंस आ रहे हो, जो ऑप्शनल क्वेश्चंस होते हैं उनको भी आपको देखना है। जैसे टेन मार्क्स में आते हैं, कौन सा आपको करना है वो आप डिसाइड कर ले। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है। तो फर्स्ट हो गया रीड पेपर केयरफुली। पेपर को केयरफुली आपको रीड करना है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको कौन कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, कौन से नहीं आ रहे, कौन से जो अटेम्प्ट में मतलब चूज वाले क्वेश्चन है उनमें कौन सा आपको करना है। सेकंड है, आप टू टाइप से अब स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ स्टूडेंट्स की आदत क्या होती है कि जिनको जो सेक्शन आता है, जैसे सेक्शन ए आ रहा है किसी बच्चे को तो वो ए से ही स्टार्ट करेगा, ना कि सी से स्टार्ट करेगा। ये बहुत ही अच्छा तरीका है। और एक तरीका यूज करते हैं बच्चे, स्टार्ट फ्रॉम विच सेक्शन, कौन से सेक्शन से स्टार्ट करेंगे। जैसे सेक्शन आ रहा है बच्चे को सी, तो वो सी सेक्शन पहले करेंगे। तो मेरी नज़र में देखा जाए तो <clears throat> दोनों ही जो स्टेप है बुरे नहीं हैं, एग्जामिनर इतना इरिटेट नहीं होगा इन चीज़ों से। लेकिन फिर भी जहाँ तक मैं बोलूँ आपको, वहाँ तक आपको करना है सेक्शन वाइज। सेक्शन ए पहले करना है, बी बाद में, एंड then सी करना है। अब इसमें क्या करना है आपको, <clears throat> सेक्शन ए में <coughs> जितने भी क्वेश्चंस हैं सभी को अटेम्प्ट करना है, ना कि अगर जो आपको आ रहे हैं उनको ही अटेम्प्ट नहीं करना है। अगर सेक्शन ए में पांच क्वेश्चन हैं तो पांचों क्वेश्चंस को आपको अटेंड करना है, छोड़ना किसी भी क्वेश्चंस को नहीं है। अगर आपको क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है ना तो उसका गैप आप छोड़ सकते हैं, उसको बाद में आपको लिखना है। ये नहीं है कि यहाँ नहीं आ रहा है तो आगे उसको हम कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं करना है आपको। ऐसा करना है, गैप छोड़ देना है उसका, और उसके अंदर लास्ट में जब कुछ भी नहीं आए तो कुछ तो आपको उसके अंदर लिखना है। तो फर्स्ट स्टेप ये हो गई। ये थोड़ी अवॉइड करना जो सेकंड स्टेप है कि आप कोई सा भी सेक्शन लेके कम से कम अवॉइड करना। अगर आपको लगता है कि आपको टू मार्क्स के क्वेश्चन, एक क्वेश्चन भी नहीं आ रहा है आपको, तो उस कंडीशन में आप यूज करना टेन मार्क्स के क्वेश्चन आप करो, फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आप करो, जो आपको ज़्यादा क्वेश्चन उसमें आ रहे हैं, तब आप इस चीज़ का यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आ रहे हैं आपको दस में से पाँच क्वेश्चंस भी आ रहे हैं तो आप स्टेप फर्स्ट का यूज करना है, start from section A B C. Clear हो गया।
Not miss any question in section, वो मैंने बता दिया है कि पांच क्वेश्चन तो पांचों आपको एक साथ लिखना है, बीच में कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। अगर नहीं आ रहा है तो आप उसको गैप रख सकते हैं। और ड्रॉ ए वैलिड डायग्राम, इसका मतलब क्या है कि जैसे लॉन्ग क्वेश्चन है फाइव मार्क्स में, टेन मार्क्स में, अगर आपको डायग्राम आता है, डायग्राम नहीं भी दे रखा है लेकिन आपको क्वेश्चन से रिलेटेड डायग्राम आता है, तो डायग्राम हंड्रेड परसेंट आपको बनाना है, क्योंकि डायग्राम बहुत ही अच्छा इफेक्ट डालता है एग्जामिनर के ऊपर। जो कॉपी आपकी चेक करेगा उसके ऊपर बहुत अच्छा इफेक्ट डालेगा, वो अच्छे से आपको बिना पढ़े हुए, बिना रीड किए हुए आपको कंप्लीट मार्क्स देगा, क्योंकि उसको पता है कि ऐसे ही तो कोई डायग्राम नहीं बनाएगा। जब पता है स्टूडेंट को तभी उसने डायग्राम बनाया है कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है, तो बिल्कुल भी आपके आंसर को रीड नहीं करेगा और डायरेक्ट डायग्राम देख के आपको मार्क्स दे देगा। तो डायग्राम अच्छे से याद किया कीजिए आप। अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चन, इसका मतलब यह है कि जो क्वेश्चन आपको सभी, जैसे ए सेक्शन है, बी सेक्शन है, सी, इसमें पांच क्वेश्चन है, इसमें पांच है, इसमें तीन क्वेश्चन है, तो सभी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। टाइम फिक्स करना है, इतने टाइम में हमें ये क्वेश्चन करना है। ऐसा नहीं है कि आप जो टू मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें ही वन आवर आप यूज कर लें, तो बाकी जो सेक्शंस बचे हैं उनके लिए आपके पास टाइम नहीं रह पाएगा। कुछ बच्चे बोलते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं रहता है, पता नहीं कितना जल्दी टाइम निकल जाता है, तो वो इसीलिए निकलता है क्योंकि आप टाइम मैनेज नहीं करते हैं। टाइम मैनेज करके चलोगे तो आपको कंप्लीट टाइम मिलेगा और कंप्लीट आंसर भी आप दोगे और कोई क्वेश्चन भी आपका नहीं छूटेगा। तो टाइम के लिए ऐसा कर सकते हैं आप कि आप वॉच लेके जा सकते हैं। तो वॉच से क्या रहेगा कि कम से कम 45 मिनट्स आपको देनी है टू मार्क्स के क्वेश्चन को। देन जो रिमेनिंग टाइम्स है 15 और टू आवर्स, ये आपको देने हैं, हाफ हाफ कर लेना है इनका, टेन मार्क्स और फाइव मार्क्स में। तो इससे आपका जो टाइम मैनेज रहेगा, इसलिए आपको टाइम की दिक्कत भी नहीं आएगी, सभी क्वेश्चंस अटेम्प्ट होंगे। तो ये कुछ पॉइंट्स थे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना। पता नहीं किसी की हेल्प हो जाए, किसी को पता नहीं होगा, आप सभी को पता है लेकिन आपके दोस्तों को पता नहीं होगा, तो वीडियो शेयर ज़रूर कर देना। Thank you.